सुस्वागतम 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 वेलकम तू एपीजे जोलर सिल्वर सोरूम आज मैं आपको अमेजिंग ओफर के बारे में बताने जा रही हूं जो यह है 7%, 9% और 10% 7% की डिसकाउंट आपको तब मिलती है जब आपकी परचेसिंग अमाउंट 500 से नीचे रहता है वो 7% की क्राइटेरिया में आती है और 9% की डिसकाउंट तब मिलती है जब आपकी 500 अब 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 रहती है तो 9% आपको डिसकाउंट मिलेगा 10% की डिसकाउंट 1000 के अब अब के ऊपर है उदाहरन के लिए अगर आप 257 ग्राम सिल्वर परचेस करके तो आपका टोटल वैल्यू हो रहा है 784 तो आपकी क्राइटेरिया 9% डिसकाउंट में आती है तो आपका 9% डिसकाउंट माइनस करके टोटल अमाउंट बनता है 714 उदाहरन के लिए मैं आपको बताने जारी हूँ कि क्या क्या सिल्वर आइटम है हमारे पास जैसे कि भगवान की मुर्तिया विश्न भगवान की 10 अवतार की भी मुर्तिया है हमारे पास गनेश भगवान की 8 अवतार का भी है हमारे पास और किष्ण भगवान और जो भी आपके मन पसंद भगवान और आपकी जो आराध्य है वो सारे मुर्पिया एपी जे सिल्वर सोरूम में अबलेबल है और भी बहुत सारे आइटम है हमारे पास जैसे कि नेकलेस सिल्वर नेकलेस हो गया एंटीक नेकलेस हो गया तुर्के स्टाइल में नेकलेस हो गया बहुत सारे वराइटी है हमारे पास जैसे कि आप सब को पता है कि यह आसाड का मही इने में सिल्वर कूजा आइचम खरीदारी करने के लिए बहुत सुभ माना गया है इसमें सुभलाव की बृद्धी होती है लक्ष्मी माता स्वेम घरों में आती है और इससे बहुत सारा सुभ होता है तो सवाल यह उठता है कि क्या हम भगवान को चांदी के दीप में दीप उनको अर्पन कर सकते हैं जी हाँ जरूर कर सकते हैं जैसे कि आपको आप सबको पता है कि हमारे ग्रंतों और इसी मुनियों के कथन के अनुसार चांदी धातु को बड़ा ही सुभ माना गया है धन्यवाद आप सबको अधिक जानकारी के लिए पॉल और वाट्सब करें यह थैंक यू